हे माई बटरफलाइ कैसे हैं सब? आ मैं भी ठीकी हूँ आज हम जुलाइ 2018 की वडियो देखने वाले हैं BTS 5th Army Kid Fan Gave BTS के बहुत सारे वडियो उन्हें ही मिलते हैं जो BTS Army के मेंबर होते हैं यानि जिनके पास Army के मेंबर्शिफ होती है और उसमें लगते हैं धेट सारे पैसे जो हमारे पास नहीं है पर कोई न कोई आर्मी उन वीडियोस को यूट्यूब पर या किसी वेबसाइट पर अप्लोड कर ही देता है इस वीडियो में BTS एक दुसरे के बार में बात कर रहे हैं प्लीज दिल पर मत लेना अगर कुछ बुरा लगे तो BTS बेस फ्रेंड है इसलिए उनका एक दुसरे को कुछ भी बोलना हसी मजाग में कुछ भी बोलना चलता है वीडियो की शुरवाद एज के हिसाब से होगी यानि छोटी से बड़ा तो सबसे पहले जेकी वी ने डेट किस कर लिया जेकी तुम अपने कुछ मसल्स कम करो मुझे तुम्हारे मसल्स पसंद है जब तुम अपना सर उपर करके पुछ अप करते हो जब हम सुबह कमरे में होते हैं मैं सच में तुम्हें एडमायर करता हूँ तुम्हारी जवानी के लिए गुड लग तुम इस फोटो शूट में काफी यंग दिख रहे हो इसलिए मुझे तुम पसंद आई जंकु का मुझे सच में तुम्हारे सौंग पसंद है हम बड़े भाई तुम्हारे जवान होने से खुश है शुगा मैजिक शॉप गा रहे हैं जो जेके का है सबसे यादगार कमेंट था जब शुगा ह्यूंग ने मैजिक शॉप गाया जेके से बड़े भी जिन ने हातों पर किस किया त्यांग आखिरकार तुमने अपने बालों को बढ़ाने की इच्छा पूरी कर ली ये सच में तुम पर अच्छा लग रहा है इसे बढ़ाते रहो ओ शुगा ने सर पर किस किया जो स्वीट जेहूप ने भी जेके ने गाल पर किस किया कितना प्यार मिल रहा है विको आरम ने किस कैसे किया उनकी नाग परी लग गई शुगा फिट से मेरे लिए सबसे यादकार कमेंट था जब बड़े भाई आरम ने मेरे बालों के बार में बोला थैंक यू वी से बड़े जिमिन जिमिना तुम लिटिल प्रिंस जासे रग रहे हो आयनो जमिना रूम के लाइट बंद क्या करो और जल्दी सोया करो और दर्वाज़ भी बंद क्या करो जमिना मेरे दर्वाज़ भी बंद क्या करो मेरे कमरे के लाइट भी आफ करना मेरे लिए कुछ नहीं मैं ठीक हूँ तुम हमेशा मेरे रूम में क्यों आते हो कास पोडो लेते समय तुम अपने आखे और बड़ी कर पाते टेबल भी साफ करना मैं नहीं करूंगा मुझे भूक लग रही है मेरे भाई तुम अच्छे हो ये सब मुझे साफ करने की बात कह रहे है पर मैं मैंसी इंसान नहीं हूँ सुगा हूंग के सब्दे सबसे यादगार थे अब जीमिन से बड़े आरेम नाम जुना जब हम चिकन खा रहे होते हैं तो दो लग पिक्स एक्स्ट्रा मत खाया करो अब मैं ऐसा नहीं करता बड़े भाई ये क्या आपको अपने दादों को ब्रश करने के लिए क्या रहा था क्या मुझे तुमारी एक मुड़ती मिल सकती है अपने कपड़े बड़े भाई को दान कर देना मतलब मुझे यूं मुझे भी तुमसे बहुत कपड़े चाहिए मैं तुम्हें दे दूँगा ये सच है मतलब अपने दादों को ब्रश क्या करो मैं ब्रश करता हूँ मैं ये कहने जा रहा था कि जब हम खाते हैं तो अपना फोन यूज करना बंद कर दो बड़े भाई मैं आपसे गाना चाहता हूँ ओके मैं ट्राइ करूँगा मुझे वो कपड़े पसंद है जो तुमने जहो बाहे को दिये थे तुमने पहले कहा था वो तुमें नहीं पसंद है BTS लिडर आ रहे हैं पाइटिंग सबसे यादगार कमेंट था जब जेकी नहीं मुझे अपने दाथ बरश करने को कहा एक्चुली BTS में मैं ही हूँ जो सबसे ज़्यादा टूट बरश इस्तमाल करता है तो मुझे नहीं पता कि वो क्यों बार बार ऐसा कह रहे है अब मैं और भी ज़्यादा बरश करूँगा साइद इतना बरश करना काफी नहीं था ना पीछे से जीमिन और वी बोल रहे है बड़े भाई दाथ जरूरी है अपने दाथ मत खो देना ओके थैंक्यू गाइस RM से बड़े जेहोब बैंक्टेंग फाइटिंग मिन शुगा जीनियस है क्या मैंने तुम्हें पांच मुड़ती नहीं थी किम सुग जीन हैंसम है प्लीज कॉन्टेर गोल्डन क्लोजेट फिल्म सुभे की चमक की तरह वेंते चलो खाते हैं जो पैटिंग तुमने डेट डिम में पहनी थी क्या मैं उसे ले लूँ होबा अगर तुम वरवाल हैंसम को देखना चाहते हो तो बस मुझे कॉल करना हमारे फॉरेवर होप जे होप पैटिंग बड़े भाई तुम्हें देड़ से सोना सीखना चाहिए बड़े भाई मुझे एक भी कमेंड याद नहीं रहा एक भी नहीं मुझे समझी नहीं आया इन्होंने कहा गया क्या ये मेरे बार में बोल रहे थे जे होप से बड़े शुगा मैंने जो गिफ यूंगी को दिया था उसने कभी यूज नहीं किया जिमिन मुझे फाट के आवाज निकाल रहे है बड़े भाई जब हमने एलबम जैकिट की फोटो ली थी तुम उससे भी पतले लग रहे हो जे के मैजिक शॉप का जे होप आले लाइन गार है बड़े भाई थोड़ा वजन बढ़ाओ सॉप फॉरेवर जे होप और सुगा को साथ में सॉप कहते हैं सुगा को पता भी ने चला जिनने क्या किया मेरे लिए जिमिन की फार्टिंग साउन सबसे यादगार थी यह सबसे नॉर्मल था दूसरे लोगों के लिए कुछ पॉसिबल नहीं है शुगा से बड़े और सबसे बड़े जिन मैंने तुम्हारा गिफ्टी बीस सेकंड तक यूज़ किया था जिन कितने साल के हैं 27 साल के यूंग तुम गेम खेलने में सच में बहुत बुरे हो तुम्हारे पास गेम खेलने का टैलेंट नी है यूंग तुम ड्राइंग करते समय कूल लगते हो प्लीज आगे भी ड्राइव करना जमीन ऐसे ही चले गए यूंग मेरे लिए तुम दुनिया के सबसे कूल इंसान हो ये वी पीछे से गए रेल बना दी सबने जेकी के हसी कितनी तेज है यहां तक सुनाई दे रही सबसे यादगार ये ट्रेन गेम था मैं रेकेमन करना चाहता हूँ कि हर नागरी को ये ट्रेन गेम खेलना चाहिए ओके देन बुरा मत मानना बेस्ट फ्रेंड एक दुसरे के बारे में हसी मचा करते ही हैं है ना अपना ख्यार लखना फिर मिलते हैं टेक केर बाई बाई